नमस्कार इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं सैयुक्त राष्ट सुरक्षा परिशद और भारत को इसकी आस्थाई सदस्ता प्रदान किया जाना तो आपको बता दो कि भारत जो है एसिया प्रसान समों से एक मात्र उमीदवार है जथा सैयुक्त राष्ट के सुरक्षा परिशद में और स्थाई सदस्त के तौर में एक जनवरी 2021 से सामिल होगा तो यहां पर बात आती है कि गैर इस्थाई सदस्त से जो होते हैं वो अगर उनकी बात करें तो इनको दो वर्ष के लिए चुना जाता है सैयुक्त राष्ट राष्ट रख्षा परिशद में पांच इस्थाई सदस्त से होते हैं और दस और इस्थाई सदस्त से होते हैं तो अगर हम बात करें कि गैर इस्थाई सदस्तियों का निर्वाचन किस प्रकार होता है तो आपको बता दें कि हर वर्ष सैयुक्त राष्ट महासभा कुल 10 और 27 सदस्यों में से 5 गैर 27 सदस्यों का 2 वर्स के कारकाल के लिए चुनावा करती है जैसे अभी 17 जून को भारत को चुन लिया गया तो इस वर्स भारत को नहीं बलकि एक जनवरी से भारत सदस्यों माना जाएगा ये होता है तो हम यानि कि हर वर्स 5 सदस्यों का चुनावा कर लिया जाता है जिनको अगले वर्स सदस्यों का चुनकि हर 2 साल के बाद जो सदस्यों होते हैं उनकी सदस्यों का खत्म हो जाती है तो अब हम सीटों के वितरण के बारे में अगर बात करें जबकि पूर्वी यूरोपी देश में से एक सीट प्रदान किया जाता है जबकि लैटिन अमेरिकी और केरिबियाई कंट्री के लिए दो सीट प्रदान किया जाता है सुरक्षापलशत में गैर इसायचेदस के रूप में जबकि पर्सी में यूरोप और अन्य देसों के लिए दो प्रदान किया जाता है और यहां पर ये भी ध्यान देना है कि अफरीका और एसिया के लिए जो निधारित पांस सीट है उनमें तीन सीटे अफ्रीका के लिए हैं और दो सीटे एसिया के लिए प्रदान की जाती है इसके लावा ये दोनों समूँ यानि कि एसिया समूँ और अफ्रीका समूँ आपस में एक परस पर अनौपचारिक सहमती से एक सीट अरब देशों के लिए अरख्षित कर दिये हैं और अफरीका तथा एसिया प्रिसान समू प्रती दो वर्स में बारी बारी से एक अरब उमिद्वार को प्रस्तूत करते हैं अब हम निर्वाचन की बात करें कि निर्वाचन कैसा होता है तो समसंख्या वाले वर्स से अरंब होने वाले आस्थाई सदस्ता के कारकाल के लिए चुनावों में दो अफरीकी सदस्त तथा पूर्वी यूरोप, एसिया प्रिसान्थ, लैटिन अमेरिका और केरेबियन छेज जिसे एक-एक सदस्ते चुने जाते हैं, जबकि विसम संख्या वाले वर्स में शुरू होना, यानि कि जिसे अभी 2020 में जो हुआ, तो इसमें क्या होगा, कि दो अफरीकी सदस्त, एक पूर्वी यूरोप, और एसिया प्रसान्थ से एक, लैटिन अमेरिका और केरेबियन छ चुना होगा, उसमें दो कंडिडेट या दो मिद्वार पस्टी में यूरोप से सामिल होंगे, जबकि एसिया प्रसान्थ अफरीका और लैटिन अमेरिका और केरेबियन से एक-एक सदस्त को चुना जाएगा, ये कंडिशन रहता है, और अगर इसमें हम मत की बात करें, या उस्तिहाई सदस्यों का मत पाना अनिवार होता है, जैसा कि पता है आपको कि महासभा में कुल 193 सदस्य हैं, UN, SC यानि कि United Nations Security Council में, तो उनमें से कम से कम 129 सदस्यों का समर्थन पाना अनिवार होता है, और ये भारत को मिला, इसकी वज़ाए से ये सुरक्षा परशद का अस पाकिस्तान दोनों, United Nation के सदस्यों के लिए गय थे, जिसमें आठ राउंड चुनाओं का चला था, और फिर उसमें पाकिस्तान को सदस्यों मिली थी, और वर्ष 1996 में भारत जापांच से चुनाओं में आर गया था, इस साइज सदस्यों की बात हो रही है, साथ ये साथ अग परिशत, जो की सन्युक्तराष्ट का, यानि की UN का सबसे महत्यकूर्ण अंग है, और इसका कार अंतराष्टी सांती और सुरक्षा कायम रखना है, और इसका गठन दुती विश्योत के समय सन 1945 में हुआ था, और अगर हम सन्युक्तराष्ट परिशत के सक्तियों के बारें ब कारवाई को भी करता है, इसके लावब जितने भी सदस्यों की UN के सदस्ये हैं, उन पर बादकारी प्रस्तावजारी करने का अधिकारवला, सायुक्तराष्ट का एकमात निकाओ, निकाए, सायुक्तराष्ट सुरक्षा परिशत हैं, और अगर हम सायुक्तराष्ट सुरक्ष फ्रांस, चीन और USA हैं और सुरक्षा परिशत के ये सभी 5-7 सदस्य हैं और इन सदस्यों के पास वीटों का अधिकार होता है और इसके अलावा इन 20-30 सदस्यों के अलावा 10 अनिय देसों को 2 साल के लिए और 20-10 के रूप में सुरक्षा परिशत में सामिल किया जाता है तो यह झाल झाल